Hello students, I am Pooja miss from Augustus education और आज हम देखने वाले हैं क्लास 10 के English कुमार भारती का 3.3 Lesson stephen hawking. बच्चों, stephen hawking एक साइंटिस्ट थे और stephen hawking का जन्म 8 जनवरी 1942 में ऑक्सफोर्ड शहर इंग्लैंड में हुआ था और उनकी डेथ 14 मार्च 2018 में कैम्ब्रिज शहर इंग्लैंड में हुई थी। stephen hawking एक English theoretical physicist थे। English मतलब वो ब्रिटिश सभ्यता से थे और इंग्लैंड से थे। और theoretical physicist एक ब्रांच है फिज़िक्स की जिसमें किसी भी फिज़िकल ऑब्जेक्ट को एक्सप्लेन करने के लिए एक मैथमेटिकल मॉडल निकाला जाता है। लाइन वाइज कंसेप्ट बताई जाती है और रूल्स बताए जाते हैं थ्योरी को प्रूव करने के लिए। theoretical physics में ज़्यादातर लोग नेचर के फैक्ट को प्रूव करते हैं, जनरली ऐसे फैक्ट जिन्हें पूरी तरह से समझा नहीं गया है। Example black hole, thermodynamics. इसके अलावा stephen hawking एक कॉस्मोलॉजिस्ट थे। कॉस्मोलॉजिस्ट यानी कि वो व्यक्ति जो नेचर को और यूनिवर्स के ओरिजिन को स्टडी करता है, जैसे कि ब्रह्मांड कहाँ से आया, कैसे बना और इसके पीछे कारण क्या था। बच्चों, stephen hawking एक लेखक भी थे। stephen hawking ने space and time, universe, brain, gravity और ब्लैक होल पर कई सारी किताबें लिखी है। बच्चों, stephen hawking Cambridge university में होने वाली theoretical cosmology research के डायरेक्टर थे, यानी कि सुपरवाइज़र थे। theoretical cosmology मतलब रिसर्च करना और रिसर्च के दौरान एक्सपेरिमेंट करके ये पता लगाना कि यूनिवर्स की और अदर प्लैनेट्स की ओरिजिन कैसे हुई है। stephen hawking पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने ब्रह्मांड कैसे बना इस थ्योरी को एक्सप्लेन किया, साबित किया दो चीज़ों की मदद से। पहली है जनरल थ्योरी ऑफ relativity जो 1915 में एल्बर्ट आइंस्टाइन ने पब्लिश की थी, जिसमें ग्रेविटेशन के बारे में बताया गया है। और दूसरी है क्वांटम मशीन। क्वांटम मशीन को एरन डी ओकोनेल ने 2009 में क्रिएट किया था। सबसे पहले जनरल थ्योरी ऑफ relativity को समझ लेते हैं। न्यूटन का मानना था कि पृथ्वी सूर्य के चक्कर ग्रेविटी के वजह से लगाती है, पर आइंस्टाइन ने न्यूटन की थ्योरी को गलत साबित करते हुए अपनी रिलेटिविटी की थ्योरी को सामने रखा और कहा कि पृथ्वी सूरज के चक्कर ग्रेविटी के वजह से नहीं बल्कि ग्रेविटी के वजह से स्पेस टाइम में आए हुए कर्व के बेंड के वजह से लगाती है और इसी वजह से बाकी ग्रह भी सूरज के चक्कर लगाते हैं।
इसके अलावा आइंस्टाइन ने एक और एक्सपेरिमेंट किया। हर कोई यही समझता था कि प्रकाश सिर्फ सीधी रेश में ट्रैवल करता है, पर आइंस्टाइन ने तारों की रियल पोजीशन जो कि पहले से अलग थी वो बताकर और एक एक्सपेरिमेंट साबित करके बताया कि प्रकाश ग्रेविटी की वजह से स्पेस टाइम में आए हुए कर्व के वजह से मुड़ जाता है और हमें तारे उनकी रियल पोजीशन से अलग पोजीशन में नज़र आने लगते हैं। और इसी थ्योरी में उन्होंने जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के इक्वेशन E equals to mc square को प्रूव किया, जहां पर E equals to energy, m equals to mass और C equals to velocity है। और आइंस्टाइन की इसी थ्योरी का इस्तेमाल कर कर stephen hawking ने ये पता लगाया कि यूनिवर्स कैसे बना। Quantum मशीन एक डिवाइस है जो क्वांटम मैकेनिक्स के लॉ पर वर्क करती है। क्वांटम मैकेनिक्स यानी कि फिजिक्स थ्योरी जिसमें एटम्स और सब एटॉमिक पार्टिकल की प्रॉपर्टी का डिस्क्रिप्शन दिया गया है। अब सब एटॉमिक पार्टिकल मतलब क्या? सब एटॉमिक पार्टिकल मतलब इलेक्ट्रॉन्स। बच्चों, क्वांटम मैकेनिक्स या फिजिक्स इलेक्ट्रॉन की पोजीशन पता लगाने की स्टडी है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बहुत ही तेज़ी से भागते हैं और हम उसकी डेफिनाइट पोजीशन का पता नहीं लगा सकते, तो हम उसे कैलकुलेट कैसे करते हैं? हम उसकी प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, शक्यता निकालते हैं। हम ये सोचते हैं कि इस रीजन में सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होगा, और इसी इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए, शक्यता निकालने के लिए कि वो कहाँ पर मौजूद है, क्वांटम मशीन का यूज़ किया जाता है। बच्चों, क्वांटम मशीन की थ्योरी का यूज़ भी stephen hawking ने ब्रह्मांड कैसे बना ये पता लगाने में किया था। बच्चों, हॉकिंग एक ऑनररी फेलो थे, यानी कि माननीय सदस्य थे। ऑनररी फेलो एक हाई प्रेस्टिजियस अवार्ड है जो कोई बड़ी यूनिवर्सिटी या फिर बड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन किसी पर्सन को देता है जो उनके कनेक्शन में है। ऑनररी फेलो यानी कि माननीय सदस्य का अवार्ड हॉकिंग को Royal Society of Arts London के ऑर्गेनाइजेशन ने दिया था। बच्चों, Royal Society for Arts Manufacturer and Commerce London का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सोशल चैलेंजेस पर प्रैक्टिकल सॉल्यूशन फाइंड आउट करता है। और Hawking Pontifical Academy of Science of Vatican City के भी लाइफ टाइम मेंबर थे। पोंटिफिकल एकेडमी साइंस की एकेडमी है जो नेचुरल साइंस की प्रोग्रेस पर काम करती है वेटिकन सिटी में। इसके अलावा हॉकिंग को Presidential Medal of Freedom award भी मिला था, जो यूएस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड यानी कि सर्वोच्च नागरिक अवार्ड।
बच्चों, प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम एक अवार्ड है जो यूएस के प्रेसिडेंट उन लोगों को देते हैं जिन्होंने सोसाइटी के लिए कुछ बड़ा काम किया हो या फिर देश के प्रगति के लिए कुछ बड़ा काम किया हो। बच्चों, ये लेसन आपको पूरा ज्ञान देता है महान साइंटिस्ट stephen hawking के ज़िंदगी का, उनकी मेहनत का और उनके काम का। तो आइए बढ़ते हैं लेसन की ओर। तो अभी तक हमने देखा कि stephen hawking एक ब्रिटिश साइंटिस्ट थे, प्रोफेसर थे, लेखक थे। उन्होंने काफ़ी सारे नए तरीकों का उपयोग करके नई चीज़ों का पता लगाया और बड़े बदलाव किए। उन्होंने ब्रह्मांड की रचना और ब्रह्मांड के विकास का विज्ञान भी बताया और उनकी किताबों ने विज्ञान को सभी के लिए आसान बनाने में मदद की। 21 साल की उम्र में जब स्टीफन कॉस्मोलॉजी विषय पढ़ रहे थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ऑफ इंग्लैंड में, तब उनमें amyotrophic lateral sclerosis बीमारी के लक्षण दिखाई दिए। बच्चों, amyotrophic lateral sclerosis एक नर्वस सिस्टम डिसीज़ है जिसमें बॉडी मसल वीक हो जाते हैं और इस डिसीज़ के वजह से पूरे बॉडी के फिजिकल फंक्शन पर इम्पैक्ट होता है। इसे मोटर न्यूरॉन डिसीज़ भी कहा जाता है। मोटर न्यूरॉन यानी कि नर्व सेल्स जो ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड तक और फिर सारे बॉडी के मसल्स में फैले हुए होते हैं। ये मोटर न्यूरॉन सारे बॉडी के फिजिकल एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं, जैसे कि बोलना, खाना, भागना। ये सिस्टम वर्क कैसे करता है? तो हमारे ब्रेन में मौजूद मोटर न्यूरॉन स्पाइनल कॉर्ड में मौजूद मोटर न्यूरॉन तक ब्रेन का मैसेज पहुंचाते हैं और स्पाइनल कॉर्ड ये मैसेज मसल तक पहुंचाती है, जिससे बॉडी के फिजिकल फंक्शन वर्क कर पाते हैं, जैसे कि बात करना या फिर चलना फिरना। मोटर न्यूरॉन डिसीज़ हो जाने के वजह से जिस किसी भी पेशेंट को ये डिसीज़ होता है, उसके ब्रेन में मौजूद मोटर न्यूरॉन स्पाइनल कॉर्ड के मोटर न्यूरॉन को ब्रेन का मैसेज नहीं पहुंचा पाते हैं और इसी के कारण स्पाइनल कॉर्ड से मैसेज मसल तक नहीं पहुंचता है और मसल्स सडनली फंक्शन करना बंद कर देते हैं और वीक होने लगते हैं। stephen hawking में यही लक्षण दिखाई दे रहे थे और धीरे धीरे उनका शरीर वीक हो रहा था और उनके शरीर को लकवा हो रहा था। stephen hawking के ज़िंदगी से जुड़ी कहानी का कुछ हिस्सा 2014 की movie the theory of everything में चित्रित किया गया है। और इसी बीमारी के कुछ वर्षों में stephen hawking ने कुछ किताबें लिखी अपनी थ्योरीज पर। कुछ किताबें उन्होंने खुद लिखी और कुछ किताबें वो किसी और की मदद लेकर लिख रहे थे।
stephen hawking ने अपने बीमारी के इस सफ़र में कुल मिलाकर 15 किताबें लिख दी। इन 15 किताबों में से कुछ किताबें ध्यान देने लायक थी, जैसे कि 1988 में आई हुई उनकी एक किताब जिसका नाम था a brief history of time. ये किताब इतनी अच्छी थी कि इस किताब को अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि मिली। ये छोटी सी ज्ञान से भरी किताब हिसाब बन गई ब्रह्मांड के विकास और रचना के विज्ञान का। इस किताब में काफ़ी सारे अकाउंट है, हिसाब है। सबसे पहले बिग बैंग थ्योरी बताई गई है। बिग बैंग थ्योरी यानी कॉस्मोलॉजी अकाउंट, जैसे कि कैसे एक एटम के साइज से भी छोटा ब्रह्मांड अपने अस्तित्व में आया और फिर बाद में वो कैसे कैसे फैला, कैसे मैटर के ब्लास्ट के बाद एक फोर्स काम करने लगा और कैसे इस फोर्स के चलते सभी आइटम्स आपस में जुड़ने लगे और एक वस्तु तैयार हुई, एक पिंड तैयार हुआ जिसे आज हम यूनिवर्स कहते हैं। हॉकिन ने स्पेस और टाइम के बारे में बताया है कि स्पेस और टाइम पहले से नहीं था, पहले सिंगुलैरिटी थी। सिंगुलैरिटी मतलब वो पॉइंट जहां एक्सप्लोजन हुआ था और उसके बाद यूनिवर्स बनना शुरू हुआ। और उसके बाद स्पेस और टाइम के बारे में बताया गया, जैसे कि स्पेस में उस वक्त कौन से पदार्थ मौजूद थे और कौन सी गैसेस थी, मिल्की वे और अदर प्लैनेट्स कैसे बने और समय की शुरुआत कब से हुई। उसके बाद कुछ टॉपिक्स हैं जिसमें भगवान की मौजूदगी के बारे में बताया गया है कि यूनिवर्स खुद से बना है या भगवान ने उसे बनाया है। स्टेफिन ने एक और पॉइंट क्लियर किया है कि यूनिवर्स पहले बना और उसके बनने के बाद समय आया, टाइम अस्तित्व में आया। यूनिवर्स बनने से पहले टाइम भी नहीं था। इसके अलावा उन्होंने फ्यूचर टॉपिक भी किताब में डिस्कस किया है। इस काम के वजह से stephen hawking फेमस हो गए और उन्हें तुरंत सक्सेस मिली। उनकी book a brief history of time 4 साल तक लंदन संडे टाइम्स न्यूज़पेपर के बेस्ट सेलर लिस्ट में पहले स्थान पर रही। बच्चों, संडे टाइम्स लंदन का मशहूर न्यूज़पेपर है जिसमें एक बुक्स सेल चार्ट आता है जिसका नाम है बेस्ट सेलर लिस्ट, जिसमें यूके में सबसे ज़्यादा बिकी जाने वाली बुक्स का नाम लिस्ट में सबसे ऊपर होता है। इसी बेस्ट सेलर लिस्ट में stephen hawking की किताब 4 साल तक सबसे ऊपर रही। हॉकिन की किताब इतनी फेमस हुई कि उनकी किताब की 1 करोड़ से भी ज़्यादा कॉपीज सारी दुनिया भर में बेची गई और इस किताब को ट्रांसलेट भी किया गया 40 से भी ज़्यादा अन्य भाषाओं में।
A brief history of time किताब समझने में इतनी भी आसान नहीं थी जितनी कि लोग आशा कर रहे थे। A brief history of time किताब की कही गई बातें और भी अच्छे से समझने के लिए हॉकिंग ने 2001 में एक और किताब निकाली जिसमें सारे डाउट्स क्लियर किए गए थे और उस किताब का नाम था the universe in a nutshell. The universe in a nutshell किताब में यूनिवर्स के नेचर के बारे में बताया गया है, यूनिवर्स कैसे एक्सपांड हुआ और यूनिवर्स की बाउंड्री कंडीशन। और इस किताब ने क्लियर एग्जाम्पल दिया, मार्गदर्शन दिया ब्रह्मांड के निर्माण की बिग थ्योरीज का। बिग थ्योरीज जैसे कि यूनिवर्स के छिपे हुए कुछ राज। तो इसी के साथ आपका लेक्चर यहाँ पर फिनिश होता है। stephen hawking से जुड़ी कहानी और उनके किताबों से जुड़ी कहानी हम लेसन के नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।